Hello friends, welcome to our channel current affair updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने daily current affairs लेके आया हूं। That is twenty fifth and twenty six October की current affairs रहेगी जो कि एमसीक्यू फॉर्मेट में होगी। क्वेश्चंस हैं आज के, इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू फॉर्मेट में, तो आज का लेक्चर एंड तक जरूर देखिएगा। कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में आपके डायरेक्ट आ सकते हैं। ओके, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग मैं एमसीक्यूज आपके लिए आज के daily current affairs में लेके आया हूं। ओके, तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको अपनी एक बुकलेट के बारे में बताना चाहता हूं, that is ten month current affairs. आपको पता होगा जनवरी से लेकर अक्टूबर, अक्टूबर मंथ कंप्लीट हो रहा है, तो जनवरी से अक्टूबर तक की कंप्लीट current affairs करीबन 200 एमसीक्यूज पर मंथ, तो आप देख सकते हैं 10 मंथ हैं तो करीबन 2000 प्लस एमसीक्यूज मैं आपको दूंगा, जहां पर आपको एक्सप्लेनेशन भी रहेगा, डायग्राम्स भी बने रहेंगे और आपके लिए बहुत इजी रहेगा इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने के लिए। ओके, तो ये बुकलेट आपको कैसे मिल सकती है, ये आपको व्हाट्सएप नंबर दिख रहा है, इस पर आप व्हाट्सएप करिए। अभी याद रखिए ऑफर चल रहा है, आप व्हाट्सएप करेंगे तो आपको बेनिफिट्स मिलेंगे। प्लस आप चाहें तो एप्लीकेशन का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से भी आप बाय कर सकते हैं। ये बुकलेट आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा हेल्प करेगी। एग्जाम से पहले इसको रिवाइज करके चले जाएंगे तो आपका एग्जाम इजीली क्लियर हो जाएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज की 10 मंथ current affairs में क्या-क्या चीजें, सॉरी आज की daily current affairs में क्या-क्या चीजें एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, लेट्स स्टार्ट। सबसे पहला क्वेश्चन है, which state has won the 24th National Para Swimming Championship 2024 title? मैंने पिछले ही current affairs में क्वेश्चन पूछा था कि 24th national para swimming championship कहाँ हो रही है, तो आप सबका आपको पता होगा इसका आंसर मैंने गोवा बताया था। बट अब मैंने पूछा ये चैंपियनशिप जीती किसने, ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। तो गोवा में चैंपियनशिप हो तो रही है बट इसको जीती है कर्नाटका ने, याद रखिएगा। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है, दैट इज कर्नाटका। यहाँ पे आप देख सकते हैं Karnataka is the correct answer. Panaji जो कैपिटल है गोवा की, वहां पे चैंपियनशिप हो रही थी, तो आपको लोकेशन भी याद रखना है और जीता किसने है उसका नाम भी याद रखना है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number two. Question number two थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, द थर्टी फर्स्ट एडिशन, ठीक है, कौन सा एडिशन है ये, thirty first edition of maritime bilateral exercise, मतलब मैरीटाइम की एक्सरसाइज है, इसका नाम है सिम्बेक्स, ठीक है। SIMBEX 2024 is organised between India and which country? India और किस कंट्री के बीच की एक्सरसाइज है, ठीक है, ये मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है, है ना। तो देखिए सिम्बेक्स एस लिखा हुआ है, तो एस से आप गेस क्या कर सकते हैं, दैट इज सिंगापुर। ओके, तो correct answer option number C, that is Singapore. ये एक्सरसाइज की अगर मैं बात करूं तो याद रखिए ये एक्सरसाइज जो है आपको याद रखना है दो फेज में कंडक्ट की जा रही है, है ना। पहला फेज था इसका ट्वेंटी थर्ड से ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर, जो कि विशाखापट्टनम में कंडक्ट की गई। ओके, और दूसरा फेज जो है that is twenty eighth to twenty ninth October, जो कि बे ऑफ बंगाल में कंडक्ट की जाएगी। तो ये आपको याद रखना है, दो फेजेस में कंडक्ट की गई है। और ये एक्सरसाइज जो है Singapore India maritime bilateral exercise, इसका फुल फॉर्म है, ये आपको याद रखना है, इंडिया और सिंगापुर की ये एक्सरसाइज है। तो ओवरऑल देखा जाए तो ट्वेंटी थर्ड से ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर तक की एक्सरसाइज, और कौन से एडिशन की थी, थर्टी फर्स्ट एडिशन। सारी चीजें इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से।
चलो अभी आपको बता दूं, रिसेंटली सिंगापुर के नए प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुए हैं, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए who is the newly appointed prime minister of Singapore, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में नाम मेंशन करिए क्योंकि मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, ठीक है। अभी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी गए थे उनसे मिलने, तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे उनका नाम जो है वो मेंशन करें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number third, where has the seventeenth urban mobility Indian conference and exhibition started? क्या देखिएगा जो कॉन्फ्रेंस और एग्जीबिशन हुआ है अर्बन मोबिलिटी में, मतलब अर्बन ट्रांसपोर्टेशन की मैं बात कर रहा हूं, तो उसके लिए ये किया गया है। एग्जीबिशन और कॉन्फ्रेंस कहाँ पे हुई है, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, मैं आपको बता दूं ये हुई है गुजरात में। कहाँ हुई गुजरात में? अब देखिए दो ऑप्शन आते हैं, सूरत या गांधीनगर। तो करेक्ट आंसर है गुजरात की कैपिटल गांधीनगर में ये याद देखिए urban mobility Indian conference and exhibition जो है वो स्टार्ट हुई है। तो correct answer option number A है। आप देख सकते हैं जो सीएम है गुजरात के, इनका नाम है भूपेंद्र पटेल, उन्होंने तीन दिन का जो ये कॉन्फ्रेंस है इसको ऑर्गेनाइज किया, याद रखिएगा, विल बी इसको इनॉग्रेट किया उन्होंने, याद रखिएगा जो गुजरात के सीएम है उन्होंने इनॉग्रेट किया है, that is seventeenth urban mobility Indian conference and exhibition, जो कि याद रखिएगा जो हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर मिनिस्ट्री है वो ऑर्गेनाइज कराती है इस अर्बन मोबिलिटी इंडियन कॉन्फ्रेंस और एग्जीबिशन को, ठीक है। तो ये आपको एग्जाम पर्सपेक्टिव से याद रखना है। अब देखिए गुजरात के सीएम का नाम तो मैंने बता ही दिया, भूपेंद्र पटेल है। कमेंट बॉक्स में मुझे बता दो कि गुजरात के गवर्नर कौन है, who is the governor of Gujarat, और गुजरात में लोकसभा सीट्स कितनी है, ये दोनों आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे, लोकसभा सीट्स कितनी है और गवर्नर कौन है गुजरात के। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। एक फेमस प्लेयर है, मैं इमेज दिखाता हूं उनकी, ये आपकी हॉकी प्लेयर है, ठीक है, अब रिटायर्ड हो चुकी हैं। Former Indian women hockey team captain का नाम है रानी रामपाल। अभी इन्होंने अपना रिटायरमेंट जो है अभी रिसेंटली अक्टूबर 2024 में अनाउंस कर दिया है, ठीक है। तो याद रखिए रानी रामपाल बहुत फेमस हॉकी प्लेयर हैं जिन्होंने अपना रिटायरमेंट डिक्लेयर किया है। और इनको मैं आपको बता दूं इंडिया का सबसे सबसे बड़ा स्पोर्ट्स का जो अवार्ड है ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, वो इनको मिल चुका है। तो मैंने पूछा किस साल इनको highest honour of the sports that is Dhyanchand Khel Ratna award जो है वो दिया गया है, क्योंकि अभी रिसेंटली इन्होंने रिटायरमेंट लिया है। ये भी पूछ सकते थे रानी रामपाल किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो करेक्ट आंसर होगा हॉकी से रिलेटेड है, ठीक है। तो किस ईयर इनको ये अवार्ड मिला, तो I think that is going to be difficult question, but state PCS में कुछ इस तरह के क्वेश्चंस बनाए जाते हैं जस्ट डिफिकल्ट। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है 2020 में, याद रखिएगा 2020 में इनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड जो है वो दिया गया था। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्वेश्चन, और एक और बात बता दूं, इसी साल में याद रखिए इनको पद्मश्री भी मिला था। तो देख सकते हैं सेम ईयर में ध्यानचंद भी मिला इनको, खेल रत्न भी दिया गया और इनको पद्मश्री भी दिया गया। ओके, अब इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है। चलिए next question, which country's cricket team set a record of highest 2020 total, मतलब जो 2020 क्रिकेट का टूर्नामेंट होता है उसमें हाईएस्ट टोटल इन्होंने बना दिया है और स्कोर कितना था, 344 रन इन 2020 ओवर। अब आप सोच सकते हैं 20 ओवर के मैच में 50 ओवर में इतने रन नहीं बनते हैं, 20 ओवर में 344 रन बना दिए। किस टीम ने बनाए हैं, किसके खिलाफ बनाए, दोनों ही आपको पता होना चाहिए। ये बनाए हैं जिम्बाब्वे ने। किसने बनाए हैं? जिम्बाब्वे ने। करेक्ट आंसर जिम्बाब्वे है।
और ये उन्होंने एक, अब आप सोच सकते हैं कितनी कमजोर टीम होगी उसी के खिलाफ बनाया होगा। यस, गैम्बिया जो कि एक बहुत कमजोर टीम है उसके खिलाफ उन्होंने इतने ज्यादा रन, बट स्टिल कमजोर टीम के खिलाफ भी इतने रन बनाना डिफिकल्टी होता है। 344 रन इन्होंने बनाए हैं जो कि रिकॉर्ड हो गया है, सबसे हाईएस्ट इन 2020 क्रिकेट। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। सिक्स क्या है? Indian navy and navy of which country navy has successful conducted their first maritime partnership exercise. याद रखिएगा फर्स्ट मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज अभी कंडक्ट की गई इंडियन ओशन में। इंडियन नेवी और किस नेवी के साथ मिलकर कंडक्ट किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूज में भी चल रही थी। याद रखिए ये एक्सरसाइज और इनॉग्रल है, मतलब पहली बार ये सबमिट हुई है, या ये सॉरी ये जो, अ, एक्सरसाइज हुई है, फर्स्ट लिखा है ना, फर्स्ट मैरीटाइम पार्टनरशिप, अ, अ, एक्सरसाइज थी, मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज, और इनॉग्रल थी, पहली थी। ये हुई है इंडिया और जर्मनी नेवी के बीच में। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, दैट इज जर्मनी नेवी। तो करेक्ट आंसर आप देख सकते हैं इंडिया और German navy is the correct answer. Okay, next question number 7, when is ITBP Indo Tibetan Border Police Force raising day celebrated every year? किस दिन को सेलिब्रेट किया था मैं बता दूं, 1962 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। और मैं आपसे पूछूं किस दिन हम इसका रेजिंग डे जो है वो सेलिब्रेट करते हैं, तो करेक्ट आंसर 24 October को। तो B is the correct answer. 24 October को इसको सेलिब्रेट किया जाता है, ये आपको याद रखना है। आप मुझे बताइए आईटीबीपी के अभी एट प्रेजेंट डायरेक्टर जनरल कौन है? Who is the director general of ITBP? देखिए मैंने सब पढ़ाया हुआ है, तो आई थिंक आप बता सकते हैं, मैंने अपॉइंटमेंट से पढ़ाया था। आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल कौन है अभी एट प्रेजेंट, उनका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, चलिए यहाँ पे आंसर हो गया 24 October. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 8, who has been appointed as a new CEO of JP Morgan Chase India? याद रखिए जेपी मॉर्गन चेज इंडिया के नए सीईओ जो हैं वो कौन अपॉइंट हुए हैं, मैं इमेज दिखा देता हूं आपको, इनका नाम है प्रणव चावड़ा। याद रखिए प्रणव चावड़ा जो है वो करेक्ट आंसर है, that is option number D. अभी आरबीआई ने रिसेंटली प्रणव चावड़ा को appointment as a CEO of JP Morgan Chase and co domestic banking unit जो है जेपी मॉर्गन इंडिया, उसमें 3 साल के लिए अपॉइंट की है। तो करेक्ट आंसर है that is option number D, Pranav Chawla. Okay, चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 9, बड़ा इंपॉर्टेंट है। आरटीआई की बात करता हूं मैं, राइट टू इंफॉर्मेशन। तो आरटीआई म्यूजियम का फाउंडेशन स्टोन रखा गया है, कहां पर रखा गया है? देखिए आरटीआई की मूवमेंट कहां से स्टार्ट हुई थी, सबको पता है राजस्थान से स्टार्ट हुई थी, तब जाके आरटीआई एक्ट जो है वो स्टैब्लिश हुआ। ठीक है, तो राजस्थान में ही इस, अ, फाउंडेशन स्टोन को रखा गया है, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, दैट इज राजस्थान। राजस्थान में कहां पर याद रखिएगा ब्यावर, ब्यावर राजस्थान में याद रखिए आरटीआई म्यूजियम जो है वो स्टैब्लिश किया जा रहा है। आप मुझे बताइए जो आरटीआई एक्ट है, ठीक है, किस ईयर आया था, ठीक है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आरटीआई एक्ट जो है वो किस ईयर आया था, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। Okay, next question number 10, अकॉर्डिंग टू स्काई स्कैनर, याद रखिए स्काई स्कैनर के अकॉर्डिंग आपको बताना है कि ट्रेवल ट्रेंड रिपोर्ट, ठीक है, विच सिटी, मतलब ट्रेवल ट्रेंड रिपोर्ट आई है अभी, according to Skyscanner travel trend report आई है, which city is the most popular designation for Indian travellers in 2025। 2025 में इंडियन ट्रैवलर्स का मोस्ट पॉपुलर डेजिग्नेशन क्या होने वाला है, सबसे ज्यादा लोग यहाँ पर जाने वाले हैं, आपको मुझे बताना कौन सी जगह है। और ये है आपकी इंडिया की शिलोंग, याद रखिएगा। मेघालय की कैपिटल आप सबको पता होगा, बड़ी ब्यूटीफुल प्लेस है, कभी आपके पास टाइम हो तो जरूर नॉर्थ ईस्ट में शिलोंग जरूर विजिट करिएगा। तो शिलोंग मेघालय जो है, जो मेघालय कैपिटल है, वो इसका करेक्ट आंसर है, तो ये आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है eleventh, where will India से न्यूएस्ट पोर्ट, जिसका नाम मैं बता देता हूँ, that is Galathea Bay international container transshipment port, ठीक है। तो आपको पोर्ट याद रखना है, अभी रिसेंटली इसको स्टैब्लिश किया गया है, तो मैंने पूछा है ये पोर्ट जो है वो कहाँ स्टैब्लिश किया गया है, तो बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसका करेक्ट आंसर है Great Nicobar Island, that is D जो है वो करेक्ट आंसर है। तो आपको कह रहा है कि इंडिया का न्यूएस्ट पोर्ट है Galathea Bay international container transshipment port, वो आपको याद रखना है। कहाँ पे स्टैब्लिश किया गया, that is Andaman and Nicobar island में। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, where will international Gita Mahotsav 2024 be organise. कहां पर इंटरनेशनल गीता महोत्सव 2024 जो है वो ऑर्गेनाइज किया गया, ये आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन है। देखिए हरियाणा में ऑर्गेनाइज किया गया, हरियाणा में करेक्ट आंसर है कुरुक्षेत्र, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, that is Kurukshetra. Kurukshetra Haryana में आपको याद रखना है। अ, ये रिसेंटली इंटरनेशनल गीता महोत्सव जो है वो ऑर्गेनाइज किया जा रहा है कुरुक्षेत्र हरियाणा में। आप डेट देख, देख, डेट देख लीजिए, 28 नवंबर से लेके 15 दिसंबर तक होगा, मतलब ये हुआ नहीं है बट स्टार्ट होने वाला है। और पार्टनर कंट्री जो बनी है इस फेस्टिवल की वो बनी है तंजानिया, ठीक है। तो उस टाइम पे भी न्यूज में आ जाएगा, ये आपको याद रखना है। Okay, next, who has launched the twenty first livestock census campaign. याद रखिएगा twenty first livestock census campaign जो है वो किसने लॉन्च किया, ये मैंने आपसे पूछा है। लाइव स्टॉक की बात कर रहे हैं तो एनिमल डेयरी के जो मिनिस्टर होंगे उन्होंने ही लॉन्च किया होगा, और वो है राजीव रंजन सिंह। याद रखिए Rajiv Ranjan Singh is the correct answer, that is option number C. ये 27 लाइव स्टॉक सेंसस कैंपेन जो है नाम से पता चला है सेंसस है, तो लाइव स्टॉक की एक तरीके से आप कह सकते हैं पॉपुलेशन को गैदर करने का ये कैंपेन है, ठीक है, जिसको हमारे फिशरी एनिमल हस्बेंड्री और डेयरी के जो मिनिस्टर हैं राजीव रंजन सिंह जो है उन्होंने लॉन्च किया है, जिससे आप लाइव स्टॉक पॉपुलेशन की डाटा जो है गैदर कर सकते हो, ठीक है, है ना। ये हेल्प करेगा आपको पॉलिसी मेकिंग करने में, एनिमल हेल्थ सिक्योरिटी में। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourteen, where is the second Chanakya defence dialogue hosted by Indian Army taking place. ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन है कि सेकेंड चाणक्य डिफेंस डायलॉग जो है तो होस्टेड बाय इंडियन आर्मी ने अभी होस्ट किया है। डिफेंस मिनिस्टर जो है हमारे, याद रखिएगा, उन्होंने इनॉग्रेट किया है चाणक्य डिफेंस डायलॉग को, तो कहां पर हुआ है ये मैंने आपसे पूछा है। ऑप्शंस आपके सामने देखिए, नहीं समझ में आया मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, कभी ऐसे कंफ्यूज हो दिल्ली आंसर दिख रहा हो तो दिल्ली मार्क कर देना। करेक्ट आंसर इसका ही न्यू दिल्ली ही है। देख सकते हैं इंडियन आर्मी ने होस्ट किया है सेकेंड चाणक्य डिफेंस डायलॉग, ठीक है, जो कि न्यू दिल्ली में ट्वेंटी फोर्थ और ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर को ऑर्गेनाइज किया गया। इसकी थीम थी ड्राइवर्स इन नेशन बिल्डिंग, ठीक है, उसको इनॉग्रेट किया हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ में आते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, आप यहाँ पर इमेज देख रहे होंगे और ये इमेज जो है वो है सरदार वल्लभ भाई पटेल की। क्वेश्चन क्या है, गवर्नमेंट जो है याद रखिए सेलिब्रेट करने वाली birth anniversary of Sardar Vallabh Bhai Patel for two long year nation wide programme, मतलब दो साल तक नेशन वाइड प्रोग्राम लॉन्च किए जा रहे हैं, जो कि 2024 से प्रोग्राम लॉन्च होंगे टिल 2026 तक, to honour the contribution of the country, contribution to the country by Sardar Vallabh Bhai Patel. तो दो साल आप देख रहे हैं, नेशन वाइड कैंपेन इनके लिए किया जा रहा है। कौन सी इनकी बर्थ एनिवर्सरी होने वाली है, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ, इनकी वन फिफ्टियथ बर्थ एनिवर्सरी होने वाली है, ठीक है, इसलिए टू ईयर का कैंपेन आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी है। पटेल जो है याद रखिए थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 1875 में नादिया गुजरात में बॉर्न हुए थे, ठीक है, तो अब दो साल तक इनका सेलिब्रेट किया जाएगा। और आपको भी पता होगा थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को इनका बर्थ हुआ था, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को हम राष्ट्रीय एकता दिवस या तो आप कह सकते हैं नेशनल यूनिटी डे जो है वो सेलिब्रेट भी करते हैं, तो ये डे भी आपको पता होना चाहिए। Okay, next question, next question है question number sixteen, recently government approved a new missile testing range. जहां मिसाइल की टेस्टिंग होती है उसके लिए एक नई मिसाइल टेस्टिंग रेंज जो है वो किस स्टेट में गवर्नमेंट ने याद है कि रिसेंटली कैबिनेट ने अपना अप्रूवल दे दिया है, तो किस स्टेट में उसको स्टैब्लिश किया जा रहा है मिसाइल टेस्टिंग रेंज को, वो स्टैब्लिश किया जा रहा है आंध्र प्रदेश में। तो correct answer that is option number A, Andhra Pradesh, ये आपको याद रखना है। और आंध्र प्रदेश में कहां पर याद रखिएगा, दैट इज नागायलंका, याद रखिएगा नागायलंका लंका जो जगह है आंध्र प्रदेश में, वहां पर कैबिनेट कमेटी ऑफ सिक्योरिटी ने रिसेंटली अप्रूव किया है for the establishment of new missile testing range. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, पोलियो डे की बात करता हूं। तो वर्ल्ड पोलियो डे जो है वो कब सेलिब्रेट करते हैं और थीम क्या थी, दोनों ही आपको पता होना चाहिए कि वर्ल्ड पोलियो डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, ठीक है, twenty four, twenty fifth, twenty six, twenty seventh October और करेक्ट आंसर है twenty fourth October, that is option number A जो है वो करेक्ट आंसर है। वर्ल्ड पोलियो डे हम सेलिब्रेट करते हैं और याद रखिए पोलियो एक वायरस से डिसीज है, ये आपको पता होना चाहिए। और इस बार की जो थीम है वर्ल्ड पोलियो डे की वो है a global mission to reach every child, याद रखिएगा a global mission to reach every child जो है वो इस बार की थीम थी। ओके, तो यहाँ पर आज के जितने भी daily current affairs थे वो मैंने सारे कवर कर दिए हैं जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। बट मैं आपको अपनी एक बुकलेट के बारे में बताना चाहूंगा, that is 9 month current affair, जनवरी से सितंबर तक की बुकलेट है। आप देख सकते हैं पॉइंट फ्रेम में बुकलेट को बनाया गया, सारे पैरामीटर्स यहाँ पर कवर किए गए हैं। ये बुकलेट आप इजीली ऑर्डर कर सकते हो, कैसे, ये आपको व्हाट्सएप नंबर दिख रहा है यहाँ पर, आप इस पर व्हाट्सएप करिए, आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। और एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट ये बुकलेट है।
अगर आप चाहते हैं व्हाट्सएप नहीं करना, डायरेक्ट ऐप से एप्लीकेशन से बाय करना चाहते हो तो एप्लीकेशन नाम है Dewashish classes, link description box में, यहाँ से भी आप इसको बाय कर सकते हैं। मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब आप कहेंगे सर सैंपल दिखाइए, तो मैंने आपके लिए तीन पेज का सैंपल डाल दिया, आप देख सकते हैं पॉइंट फ्रेम में सारी चीजें जो है वो कवर की गई हैं, जो आपको हेल्प करेंगी एग्जाम को ईजिली क्रैक करने में और ईजिली रिवीजन करने के लिए, ठीक है। तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, याद रखिए इस पर आप व्हाट्सएप करिए, आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। इसके साथ साथ मैं आपको एक टेन मंथ की आपको एमसीक्यू बुकलेट भी दूंगा, याद रखिएगा, जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेंगी। पहले आप नाइन मंथ की बुकलेट पढ़िए, उसके बाद आप एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर सकते हैं। साथ साथ में आपको इसके बेनिफिट्स, अदर बेनिफिट्स क्या क्या मिलेंगे, daily current affairs का जो मेरा लेक्चर आता है उसकी पीडीएफ मिलेगी, weekly current affairs, topic wise current affairs, static GK MCQ series, जितने भी आगे आने वाली भी जो सीरीज है ना उन सब की पीडीएफ आपको इसके साथ साथ में फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। मतलब इसकी पेमेंट है बट इसकी वन टाइम पेमेंट है, उसके बाद आगे का भी आपको एड ऑन होता रहेगा विदाउट एनी कॉस्ट। तो अभी जो आपको इतने सारे बेनिफिट्स इसके साथ साथ मिलेंगे, तो लेट नहीं करना आपको, अभी ऑफर चल रहा है, तुरंत व्हाट्सएप पे मैसेज करो और ऑफर को आप यहाँ पर ले सकते हो। ओके, कोई डाउट क्वेरी है तो याद रखिएगा ये मेरा कॉलिंग नंबर दिया हुआ है, आप कॉल भी कर सकते हो। जनरली आप व्हाट्सएप करोगे तो हम आपको रिप्लाई जरूर करेंगे। ओके, याद रखिएगा आप एप्लीकेशन डाउनलोड करोगे देवाशीष क्लासेस, अगर आप डाउनलोड करते हो तो याद रखिए यहाँ पर मैंने एक फोल्डर बनाया हुआ है हैंड रिटन नोट्स का, इसका बनाया हुआ है हैंड रिटन नोट्स का। यहाँ पर आपको पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, ये सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स जो हैं वो आपको अवेलेबल हो जाएंगे। आप यहाँ पर इसका एक बार सैंपल जरूर चेक कर लेना, आप मत लेना बट एक बार सैंपल जरूर चेक कर लेना, तो आपको एनालाइज होगा कि आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट है ये सैंपल जो है वो एग्जाम के लिए रोल प्ले करेंगे। और आप इन नोट्स को हार्ड कॉपी के फॉर्म में घर में कोरियर करवा सकते हो, या तो आप सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में भी इसको बाय कर सकते हो। तो लेट नहीं करना है, तुरंत व्हाट्सएप पे मैसेज करो या तो आप एप्लीकेशन से बाय कर सकते हो, ठीक है। एप्लीकेशन में आपको अदर कोर्सेज भी मिलेंगे, जैसे यूपीएससी का कोर्स आपको मिलेगा, यहाँ पर प्री मेन सारी क्लासेस हमने प्रॉपरली एग्जाम ओरिएंटेड कराई है, तो एक बार आप एप्लीकेशन को विजिट कर सकते हो। ओके, यहाँ पर हमारा लेक्चर कंप्लीट होता है, बट बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं सर General Studies का कोई आपका कोर्स है क्या, यहाँ पर सारी क्लासेस आपको मिल जाए, पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री सारी। तो येस, उसका कोर्स मैंने एप्लीकेशन बना रखा है, आप एक बार एप्लीकेशन डाउनलोड करो, वहां पर आपको General Studies का कोर्स मिलेगा जो एग्जाम के लिए आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। तो आप इस कोर्स को बाय कर सकते हो। ओके, यहाँ पर मेरा लेक्चर कंप्लीट होता है, बट आप लोग थोड़ा और प्यार दीजिए मुझे, याद रखिएगा मैं वन मिलियन के क्लोज हूँ, आप लोग वीडियो को थोड़ा और शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, फिर ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को देख सकें और मैं आपके लिए और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस जो हैं वो बनाता रहूँ। ओके, कोई डाउट के लिए कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिए, हम आपके कमेंट्स का जरूर रिप्लाई करेंगे। ओके, अब यहाँ पर हम लोग चलते हैं। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, जय जगन्नाथ।